हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 10th के लिए एक बहुत important chapter pair of linear equations in two variable discuss करेंगे। ठीक बात है। तो देखिए, पेयर ऑफ linear इक्वेशन से मतलब है कि दो लीनियर इक्वेशन एक साथ और वेरिएबल कितने होने चाहिए, दो। तो a x plus b y plus c is equal to 0, तो यह लीनियर इक्वेशन का फॉर्म है जिसमें वेरिएबल एक्स वाई है और ए बी सी कांस्टेंट है। तो इसी तरह के हम लोग के पास दो इक्वेशंस होंगे, जैसे a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 and a2x plus b2y plus c2 is equal to 0। तो इसको हम लोग कहेंगे pair of linear equations of two variables. ठीक है, तो आज हम लोग इसी तरह के इक्वेशन को ग्राफिकली सॉल्व करना देखेंगे। तो देखिए, एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझते हैं। यह देखिए, दो पेयर ऑफ इक्वेशंस है ना, x plus y minus 6 is equal to 0 और x minus y minus 2 is equal to 0। इसको ग्राफिकली सॉल्व करना है। तो देखिए, सबसे पहले पहला इक्वेशन लिख लिया x plus y minus 6 is equal to 0। आप क्या करिए कि y की वैल्यू x के टर्म में निकाल लीजिए, क्या आएगा भाई, 6 माइनस x। अब इसके बाद क्या करिए कि x की कुछ वैल्यू रखते हुए y की वैल्यू फाइंड करिए। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा x और y, x की कुछ वैल्यू, जैसे हमने x की वैल्यू रख दिया 0 तो y की वैल्यू 6 आ गया ना, x की वैल्यू 1 रख दिया तो y की वैल्यू कितनी आ गई, 5। ठीक, वैसे दूसरा इक्वेशन जो है उसके बारे में वहाँ से भी y की वैल्यू निकालिए। तो देखिए x minus y minus 2 is equal to 0 है, तो यहाँ पे y की जो वैल्यू हो जाएगी क्या हो जाएगी, x minus 2। Y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x minus 2। देखिए y को हमने ट्रांसफर कर दिया ना। अब इसके लिए भी कुछ वैल्यू फाइंड आप कर लीजिए टेबल के थ्रू। तो हमने एक टेबल यहाँ पे भी प्रिपेयर कर लिया जहाँ पर x की वैल्यू रखते हुए y की कुछ वैल्यू हम लोग फाइंड करने वाले हैं। तो देखिए x और y, x की वैल्यू हमने यहाँ पर रखा 0, ठीक, x की वैल्यू 0 रखा तो y की वैल्यू कितनी आ गई, -2। अब x की वैल्यू कुछ और रख देते हैं, जैसे हमने रख दिया 2, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, 0। ठीक है, आप और भी वैल्यू ले सकते हैं, फिलहाल हम लोग दो वैल्यू से काम चला पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ग्राफ हम लोग प्लाट करेंगे व्हाइट बोर्ड पर। एक बात तो आप समझेंगे कि देखिए ग्राफ को व्हाइट बोर्ड पे प्लाट करना पॉसिबल नहीं है एग्जैक्टली, फिर भी यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है तो हम प्लाट कर रहे हैं। आप ग्राफ पेपर पर इसको प्लाट करेंगे, बहुत एग्जैक्ट सोल्यूशन आप पाएंगे। ठीक है, चलिए प्लाट करते हैं। पहले में x 0 तो y 6, तो x 0 तो y 6 कुछ यहाँ पे होना चाहिए ना, ठीक बात है। और उसके बाद x 1 तो y 5, कुछ आप यहाँ पे इसको समझ सकते हैं, यहाँ पे होना चाहिए। तो यह हमने लाइन यहाँ पर ड्रा कर लिया। कौन सी लाइन ड्रा कर लिया, जो फर्स्ट इक्वेशन को रिप्रेजेंट करेगी। तो यह लाइन हमने ड्रा कर लिया। यह पॉइंट था, क्या था, 1 और 5। ठीक बात है, यह फर्स्ट लीनियर इक्वेशन को रिप्रेजेंट कर रही है यह लाइन। अब सेकंड पे आते हैं। देखिए x 0 तो y minus 2 कुछ यहाँ पे होना चाहिए ना, तो x 0 तो y minus 2 हो गया। फिर उसके बाद देखिए x2 तो y0, x2 तो y0 कुछ यहाँ पे हो गया। अब हमने इसको ड्रा कर लिया, इस लाइन को, ठीक बात है। अब देख रहे हैं कि ये जो लाइन सेकंड है वह इसको यहाँ पे कट कर रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो पॉइंट जहाँ पे कट कर रही है यह दोनों का सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन क्यों भाई? क्योंकि दोनों पर लाई कर रहा है ना, इसका मतलब दोनों इक्वेशन को यह पॉइंट सेटिस्फाई करेगा। अब ग्राफ पे आप यह टर्म देख लेंगे और यह देख लेंगे तो यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगी यह फिलहाल 4 2 मिलेगी। हमने अल्जेब्रिकली निकाला है, लेकिन आप ग्राफ पे देखेंगे तो एग्जैक्टली x की वैल्यू 4 और y की वैल्यू 2 मिलेगी। इसका मतलब x की वैल्यू कितनी हो गई 4 और y की वैल्यू 2। तो यह जो है यह पेयर ऑफ इक्वेशंस जो दिए थे उनका सॉल्यूशन हो गया, जिसको हम लोग ग्राफिकल मेथड से पाए हैं। अगर आप ये भी चेक करना चाह रहे हैं कि क्या ये जो सॉल्यूशन है वह करेक्ट है, तो आप इसको गिवन इक्वेशंस में रखिए। अगर सेटिस्फाई करेगा तो यह सॉल्यूशन करेक्ट है, और अगर नहीं सेटिस्फाई करेगा तो फिर कहीं पे मिस्टेक है, है ना। तो रख के देखते हैं। देखिए 4 और y 2 है, 6 - 6 0 सेटिस्फाई कर रहा है। यहाँ पर देखिए सेकंड में देखिए 4 -2 -2 तो ठीक है, सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब x is equal to 4 y is equal to 2, यह पेयर ऑफ इक्वेशन का सॉल्यूशन है। पर हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में कहा गया कि 10 student of class 10 took part in a mathematics quiz. The number of girls is 4 more than the number of boys. Find the number of boys and girls who took part in the quiz. देखिए क्वेश्चन में कहा गया कि क्लास 10th के 10 स्टूडेंट जो हैं वह किसी क्विज में पार्टिसिपेट किए हैं, और उसके बाद यह कहा जा रहा है कि जो नंबर ऑफ गर्ल्स हैं वह 4 मोर देन है नंबर ऑफ बॉयज़ से। फाइंड करना है number of boys and number of girls. इसको हम लोग ग्राफिकली लगाएंगे। तो देखिए कोई भी वर्ड प्रॉब्लम के क्वेश्चन अगर आप लगा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होगी कि किसको एक्स और वाई एज्यूम करेंगे, है ना। तो यहाँ पे सेंटेंस आप पिक करिए, find the number of boys and number of girls. तो ये पूछा गया कितने कितने बॉयज़ और गर्ल्स थे, तो यहीं से हम लोग एज्यूम करेंगे, एज्यूम कर लेंगे let number of boys is x and number of girls is y। ठीक बात है। अब क्वेश्चन में आते हैं। कहा गया कि जो पार्टिसिपेट किए हैं वह स्टूडेंट 10 है, टोटल 10 स्टूडेंट हैं। इसका मतलब क्या, x plus y is equal to 10। यह पहला इक्वेशन हम लोगों ने फॉर्म कर लिया है ना। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे यह भी कहा जा रहा है कि number of girls is 4 more than number of boys. तो नंबर ऑफ गर्ल्स मीन्स क्या, y is equal to x plus 4, मतलब जो नंबर ऑफ गर्ल्स हैं नंबर ऑफ बॉयज से 4 ज़्यादा हैं। ठीक, तो ये दो लीनियर इक्वेशन हम लोग यहाँ पे बना पाए। अब इसको हम लोग ग्राफिकली सॉल्व करते हैं। तो देखिए फ्रॉम 1 y के निकाल लीजिए, y को क्या लिखेंगे 10 माइनस एक्स, सही है। अब इसको हम लोग प्लाट करेंगे तो उसके लिए कुछ वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ पे कुछ वैल्यू हम लोग फाइंड करेंगे।
तो x और y, x की वैल्यू लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं। अब हम x की वैल्यू ऐसी लेंगे कि यहाँ पर अगर हमने x 0 ले लिया तो y कितना हो गया 10, और उसी समय मान लीजिए अगर हमने x 10 ले लिया तो y कितना हो गया 0। तो यह हमने यह ले लिया, और भी वैल्यूज आप ले सकते हैं। ऐसे ही हम लोग दूसरे के लिए फ्रॉम 2 भी टेबल क्रिएट कर लिया। तो फ्रॉम 2 देखिए यहाँ पे ठीक है, y बराबर कितना है x plus 4। तो ठीक है भाई, यहाँ पे भी कुछ वैल्यू ले लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हमने x substitute किया, x 0 ले लिया तो y यहाँ पर 4 आ गया है ना। और वैसे ही x मान लिया हमने 1 ले लिया तो y कितना आ गया 5। आप और भी वैल्यू ले सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग यह ग्राफ प्लाट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ग्राफ प्लाट करेंगे। देखिए व्हाइट बोर्ड पे ग्राफ प्लाट करना थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि यहाँ पे मेजर नहीं कर पाएंगे, फिर भी हम लोग यहाँ प्लाट करेंगे। तो देखिए सबसे पहली बात यहाँ पर x 0 तो y 10 है ना, x 0 तो y 10, कुछ यहाँ पे पॉइंट हमने मान लीजिए मार्क कर लिया। वैसे ही y यहाँ पे देख रहे हैं x 10 तो y 0, कुछ यहाँ पे हो गया 10 और 0। ठीक बात है, तो इसको हमने ड्रा कर लिया। ठीक है, अब उसके बाद देखिए, अब इसके बाद हम लोग सेकेंड लेते हैं, x 0 तो y 4, x 0 तो y 4, कुछ यहाँ पे हो गया x 0 तो y 4 है ना। वैसे ही x 1 तो y 5, 1 तो y 5, ठीक है, कुछ यहाँ पे हो गया, तो x 1 तो y 5। ठीक, अब यह हमने यहाँ पर ड्रा कर लिया। यह देखिए पहला इक्वेशन में ड्रा किया था, यह दूसरा इक्वेशन हमने यहाँ पर ड्रा कर लिया। ठीक है, अब ये देखिए यह दोनों जहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हम लोग निकालेंगे और इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट होगा वह इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक बात है, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालेंगे हम लोग, मतलब इसको सॉल्व करेंगे तो x और y की वैल्यू यहाँ पर हम लोग को दिखेगी। हालांकि हम लोग इसको अल्जेब्रिकली नहीं सॉल्व करेंगे, ग्राफ पर देखेंगे कि यह कितना है और यह वाला पार्ट कितना है। तो अगर आप ये देखेंगे तो यहाँ पर 3 दिखेगा और 7 दिखेगा। ठीक है, और यह ग्राफिकली आप यहाँ पे मेजर करेंगे तो ये 3 आएगा, यह 7। हालांकि हम लोग आगे अल्जेब्रिक मेथड से भी निकाल पाएंगे, लेकिन यहाँ पे ग्राफिकली देखना है। तो यहाँ पर देखिए क्या x की वैल्यू 3 आ गई और y की वैल्यू कितनी आ गई 7। इसका मतलब है कि जो नंबर ऑफ बॉयज़ थे वह 3 थे और जो नंबर ऑफ गर्ल्स थी वह कितनी थी 7। अब ये देखिए जो ये सोल्यूशन ग्राफिकली आया है वह इन दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। देखिए यहाँ पे 3 रखिए और 7 रखिए, 10 आ रहा है ना, और यहाँ पे देखिए 3 रखिए तो देखिए y 7 आ रहा, इसका मतलब है कि यह जो नंबर ऑफ बॉयज़ थे वह 3 थे और नंबर ऑफ गर्ल्स 7 थी। तो देखिए इस तरीके से बहुत से वर्ड प्रॉब्लम आप ग्राफिकली बहुत आराम से सॉल्व कर पाएंगे। उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप पहले इक्वेशंस फॉर्म करिए और उसको फिर सिस्टम से, जैसे हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, बारी बारी से सॉल्व करिए। जहाँ पे दोनों लाइन इंटरसेक्ट करेंगी उसका कोऑर्डिनेट आप देख लीजिए और वही जो है वह given system of linear equations का, मतलब pair of linear equations का सॉल्यूशन। तो कुछ रिजल्ट देखेंगे तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, यह pair of linear equations है a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 and a2x plus b2y plus c2 is equal to 0। अब देखिए जो इनके कोफिशिएंट्स हैं a1 b1 c1 और a2 b2 c2, यह डिसाइड करते हैं कि ये जो लाइंस हम लोग ड्रा करेंगे वह किस टाइप की लाइंस होंगी या जो इसका सोल्यूशन होगा वह किस टाइप का होगा। तो इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए अगर a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 then line are coincident। इसका मतलब है कि अगर ये जो कोफिशिएंट इस प्रोपोर्शन में, मतलब a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, तो जब लाइन ड्रा करेंगे तो लाइन कोइंसिडेंट आएगी, है ना, एक के ऊपर दूसरी लाइन कोइंसाइड करेगी, ठीक बात है। और उस केस में infinitely many solutions होगा, मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आप पाएंगे। और जब हम लोग सॉल्यूशन पाते हैं तो इसको मैथ में कहते हैं कि सिस्टम कंसिस्टेंट है। कंसिस्टेंट है मतलब क्या, आपको सॉल्यूशन मिलेगा। कितने सॉल्यूशंस मिलेंगे, तो फिलहाल यहाँ पे infinitely many solutions मिलेंगे और जो लाइंस होंगी वह कोइंसिडेंट होंगी, मतलब एक लाइन पर दूसरी कोइंसाइड करेगी, मतलब हर पॉइंट कॉमन होगा दोनों लाइन पर। इसका मतलब है कि इसके infinitely many solutions मिलेंगे। अब देखिए अगर a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 but not equal to c1 upon c2, अगर ऐसा हो रहा है तो लाइन पैरेलल होंगी, मतलब लाइन क्या होंगी, पैरेलल होंगी, लेकिन कोइंसाइड नहीं करेंगी, पैरेलल होंगी। इस केस में हम लोगों को कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि लाइन जब पैरेलल होंगी तो कहीं पे वह कट ही नहीं करेंगी, है ना, कोइंसिडेंट तो है नहीं, कट नहीं करेंगी तो कोई कॉमन पॉइंट नहीं मिलेगा। इसका मतलब उस केस में नो सोल्यूशन होगा और सिस्टम is inconsistent, मतलब हम लोग को कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा, तो लोग कहेंगे कि सिस्टम क्या है, इनकंसिस्टेंट है, ठीक है। अब देखिए तीसरी कंडीशन क्या है कि अगर a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 है, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 अगर आया तो इस केस में क्या होगा, लाइन इंटरसेक्ट करेंगी, लाइन कैसी होंगी, इंटरसेक्टिंग, और unique solution मिलेगा। क्यों? क्योंकि भाई एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी तो इसका एक सोल्यूशन मिलेगा, मतलब unique solution मिलेगा, एक्स और वाई की पर्टिकुलर वैल्यू एक एक मिलेंगी। तो इसका मतलब है कि इस केस में भी हम लोग को सोल्यूशन तो मिल ही रहा है ना, तो लोग कहेंगे सिस्टम क्या है, कंसिस्टेंट है और unique solution मिल रहा है। तो देखिए जो कोफिशिएंट्स हैं उनकी बेसिस पे हम लोग ये डिसाइड कर सकते हैं कि लाइंस पैरेलल हैं, कोइंसिडेंट हैं या इंटरसेक्टिंग है, या सोल्यूशन जो है वह है या सोल्यूशन नहीं है। तो अब इसी पे हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन लिखा गया है कि हम लोग को चेक करना है Which pair of equations are consistent और इनकंसिस्टेंट, मतलब कहाँ सोल्यूशन मिलेगा कहाँ पर नहीं मिलेगा। तो पहले वाले पार्ट में आते हैं। देखिए फर्स्ट पार्ट में a1 upon a2 निकालते हैं, ठीक है, देखते हैं क्या होता है। देखिए a1 कितना है 1 और a2 देखिए इसका कोफिशिएंट 2, 1 अपान 2 आ गया। अब b1 अपान b2 निकालते हैं। देखिए तो b1 यहाँ पे कितना है, y का कोफिशिएंट 1 और यहाँ पे y का कोफिशिएंट कितना है 2। अब उसके बाद देखिए c1 अपान c2 निकालते हैं, तो देखिए c1 कितना है यहाँ पर देख रहे हैं -2 और यह कितना है -3, -3 3, ठीक है, यह 3 है। तो अब यहाँ पे आप क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2, है ना। तो कौन सी कंडीशन मिली, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 not equal to c1 upon c2। इसका मतलब क्या हुआ कि लाइंस are parallel, line कैसी है, पैरेलल है। और यहाँ पर कैसा सोल्यूशन होगा, लाइन क्या है, पैरेलल है, और कैसा सोल्यूशन होगा, कोई सोल्यूशन नहीं होगा। That is there is no solution, there is no solution, मतलब यहाँ पे हम लोग को कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा, मतलब सिस्टम क्या होगा, इनकंसिस्टेंट होगा, ठीक है। अब देखिए इसी तरीके से हम लोग सेकेंड पार्ट चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर a1 upon a2 निकालिए, तो a1 upon a2 निकालते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए 1 है ना a1, इसका कोफिशिएंट, और यहाँ पर देखिए दूसरे का कोफिशिएंट 2 है, और b1 upon b2 निकालते हैं तो देखिए यहाँ पर -1 है और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कितना है, 1 है, ठीक है। आगे निकालने की आवश्यकता ही नहीं है। यहाँ पे आप देख रहे हैं a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2। इसका मतलब क्या हुआ कि a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, मतलब क्या, लाइन इंटरसेक्टिंग होंगी, मतलब लाइन कैसी होंगी, लाइंस are intersecting. इसका मतलब है कि there is unique solution, there is unique solution, मतलब सिस्टम यहाँ पे क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा, और यहाँ पे सॉल्यूशन हम लोगों को कैसा मिलेगा, यूनिक। देखिए सॉल्यूशन मिलना मतलब कंसिस्टेंट होना, है ना। अब इसके बाद देखिए थर्ड पार्ट देख लेते हैं। तीसरे पार्ट में यहाँ पे क्या देख रहे हैं, a1 upon a2 निकालिए। देखिए a1 upon a2 निकालिए, 2/4 आ रहा है ना, ठीक है, 2/4। अब b1 upon b2 निकालते हैं, तो b1 upon b2 निकालते हैं, देखिए 1/2, और c1 upon c2 निकालते हैं तो देखते हैं कितना आ रहा है, 3/6। तो देखिए सब बराबर आ गया। यहाँ पे क्या बराबर आया, a1 upon a2 बराबर b1 upon b2 बराबर c1 upon c2, सब बराबर आ गया ना। इसका मतलब है यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि लाइन किस तरीके की होंगी, कोइंसिडेंट होंगी, है ना। लाइन कैसी होंगी, कोइंसिडेंट। और यहाँ पर कैसा सोल्यूशन होगा, infinitely many solution होगा। कैसा सॉल्यूशन होगा? Infinitely many solution. और इसका मतलब है कि यहाँ पे हम लोग को बहुत से सॉल्यूशन मिलेंगे और जो सिस्टम होगा वह कंसिस्टेंट होगा क्योंकि यहाँ पे सॉल्यूशन मिल रहा है। तो ये देखिए जो एग्जांपल था इसके थ्रू हम लोग देखें कि फर्स्ट पार्ट में देखिए कि लाइन पैरेलल होंगी, यहाँ पे नो सॉल्यूशन होगा और नो सॉल्यूशन होगा मतलब क्या, यहाँ पर सिस्टम इनकंसिस्टेंट होगा। सेकेंड पार्ट में देखा कि a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, मतलब लाइन इंटरसेक्टिंग होंगी। और अगर हम देखेंगे तो कहेंगे कि यहाँ पे unique solution है, मतलब सिस्टम क्या है, कंसिस्टेंट है। देखिए यहाँ पे ये पूछा नहीं था कि लाइन किस टाइप की है, हमने एक्सप्लेन किया कि आप इस तरीके का कोई क्वेश्चन होगा जहाँ पूछा जाएगा तो आप आंसर दे पाएंगे। और इसका मतलब unique solution था तो कंसिस्टेंट था। और तीसरे पार्ट में देखिए कि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ऐसा है तो इसका मतलब यह कोइंसिडेंट लाइन होंगी और जो सॉल्यूशन होगा यहाँ पर इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस होंगे, मतलब सिस्टम यहाँ पे क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा। ठीक है, तो कोइंसिडेंट लाइन थी, यहाँ पर लाइन्स लिख लेंगे। तो यह जो एग्जाम्पल थे इसके थ्रू हम लोग यह समझ पाए या देख पाए कि कब जो है सिस्टम कंसिस्टेंट होगा और कब सिस्टम इनकंसिस्टेंट होगा। एक एग्जांपल हम लोग और देखते हैं। तो देखिए लिखा हुआ है find the value of p for which the pair of linear equations 2px plus 3y is equal to 7 and 2x plus y is equal to 6 has unique solution। मतलब कहा गया कि ये जो सिस्टम है अगर unique solution यहाँ पे है तो जो अननोन p है उसकी वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहले क्या करिए कि जो इक्वेशन है उसको आप लिख लीजिए 2px plus 3y minus 7 is equal to 0 और दूसरा इक्वेशन क्या है 2x plus y minus 6 is equal to 0। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या कहा गया कि there is unique solution, there is unique solution यह गिवन है, है ना। इसका मतलब है कि अगर unique solution गिवन है तो a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 होना चाहिए। ठीक है, अब इस कंडीशन को सेटिस्फाई कराते हैं। देखिए a1 मतलब क्या, x का कोफिशिएंट कितना 2p, ठीक, a2 मतलब x का कोफिशिएंट सेकेंड इक्वेशन में 2 not equal to b1 क्या 3, है ना, b2 क्या 1। ठीक है, अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए 2 2 कैंसिल हो गया, p not equal to 3। इसका मतलब क्या है कि अगर यह जो गिवन इक्वेशंस हैं यहाँ पे unique solution है तो जो p की वैल्यू है वह not equal to 3 होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि unique solution के लिए p की कोई भी वैल्यू यहाँ पे पॉसिबल है सिर्फ 3 को छोड़ करके, मतलब कोई भी p की वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं एक्सेप्ट 3। तो देखिए आज हम लोगों ने क्या देखा, आज हम लोगों ने देखा कि pair of linear equations अगर हैं तो ग्राफिकली आप कैसे सॉल्व करेंगे और जो pair of equations के जो कोफिशिएंट्स हैं उनकी बेसिस पे आप कैसे बता पाएंगे कि वह किस टाइप की लाइंस रिप्रेजेंट करेंगे, क्या इंटरसेक्टिंग लाइन, पैरेलल लाइन या कोइंसिडेंट लाइन। साथ में यह भी देखा कि कब सोल्यूशन यूनिक होगा, कब इन्फानाइट सोल्यूशन होगा, कब नो सोल्यूशन होगा। इसका मतलब consistency भी हम लोग चेक कर पाए और उसके साथ कुछ प्रॉब्लम डिस्कस किए। तो आज के लिए इतना ही। MATHS SKY के साथ पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। Thank.